बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज मैं आपके साथ एक ब्यूटी प्रोडक्ट का review शेयर कर रही हूँ जो कि है maybelline का fit me compactpowder. मैंने जो शेड बाय किया है उसका नाम है नेचुरल आइवरी और उसका नंबर है वन वन टू। पैकेजिंग की अगर बात की जाए तो पैकेजिंग इसकी बहुत अच्छी और बहुत ही डिसेंट है और इन्होंने बॉटम भी शेड कलर शो किया हुआ है। जैसे कि मैंने आइवरी शेड बाय किया है तो यहाँ पे ये आइवरी शेड उन्होंने शो किया बॉटम लाइन पे। प्राइस की अगर इसकी बात की जाए तो मैंने ये makeup सिटी से बाय किया था और makeup सिटी में जब सेल लगी हुई थी तब मैंने इसको बाय किया था और ये मुझे मिला है। इसकी प्राइस आप चेक कर सकते हैं सिक्सटीन हंड्रेड। अगर स्किन केयर की बात की जाए तो स्किन केयर के लिए ऐसी ही प्रोडक्ट का यूज़ करना चाहिए जो कि आपकी स्किन के लिए हार्मफुल ना हो, जिनके साइड इफ़ेक्ट्स कम से कम हो। अगर हम सस्ती चीज़ें बाय कर लें, फॉर एग्जांपल जो बिल्कुल ही लो क्वालिटी की होती है तो उसका फ़ायदा नहीं होता, उससे उल्टा नुकसान ही होता है कि आपके उस टाइम तो पैसे बच जाते हैं लेकिन उसके साइड इफ़ेक्ट्स इतने होते हैं कि आपकी स्किन ख़राब हो जाती है और उसको सही करवाने में आपके ज़्यादा खर्चा हो जाता है और जो तकलीफ़ होती है वो एक अलग चीज़ है। तो इसलिए स्किन केयर के साथ कभी भी कंप्रोमाइज़ ना करें और उसके लिए हमेशा ऐसी प्रोडक्ट्स का यूज़ करें जो कि हार्मफुल ना हों और स्किन फ्रेंडली हों।
मैं आप लोगों को बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगी कि स्किन के साथ कोई भी कंप्रोमाइज़ किया जाए और स्किन केयर के लिए ऐसी प्रोडक्ट का यूज़ किया जाए जो कि लाइट क्वालिटी की हैं। मैं ये ज़रूर कहूँगी कि कम चीज़ इस्तेमाल की जाए लेकिन अच्छी चीज़ इस्तेमाल की जाए। मैं भी ऐसी चीज़ों को सेल से बाय करती हूँ, तो आप लोग भी सेल से बाय कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पे इजीली अफोर्डेबल प्राइस में ये आपको मिल जाते हैं।
तो maybelline जो है वो न्यूयॉर्क की कंपनी है और इसकी प्रोडक्ट्स काफ़ी अच्छी होती हैं, क्वालिटी वाइज भी बहुत अच्छी होती हैं और मैं इनकी अक्सर प्रोडक्ट्स यूज़ करती रहती हूँ, जैसे मस्कारा वगैरह है, लाइनर मस्कारा और मूस और बेस वगैरह, तो इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। आइए अब इस प्रोडक्ट का review करते हैं। मेंशन किया हुआ है कि मैट और poreless है powder और ये है ट्वेल्व आवर oilcontrol के साथ। अच्छा, इसके साथ इसमें उन्होंने दिया हुआ है एस पी एफ ट्वेंटी एट और P A plus plus plus. मतलब एस पी एफ का तो आपको पता ही है कि वो सन ब्लॉक उसमें मौजूद होता है। P A triple triple plus का मतलब ये है ये हाई प्रोटेक्शन देता है यू वी ए रेज से। अगर इसकी एक्सपायरी डेट की बात की जाए तो इसकी एक्सपायरी डेट उन्होंने यहाँ पे मेंशन की हुई है, मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी दोनों मेंशन की हुई है। अब इसकी बैक साइड चेक कर लेते हैं और बैक साइड पे उन्होंने मेंशन किया हुआ है, अगेन वही मेंशन किया हुआ है twenty twelve hour oil control powder that fits your skin tone and texture. और ये कुछ और लैंग्वेजेस में ये सेम चीज़ उन्होंने मेंशन की हुई है। अच्छा, matte powder जो है वो गर्मियों में यूज़ करने के लिए बहुत अच्छा होता है और जैसे गर्मियों में बहुत ज़्यादा ओपन पोर्स होते हैं तो ये poreless है, तो इसका रिज़ल्ट गर्मियों के हिसाब से काफ़ी अच्छा है। और इस साइड पे उन्होंने इसके इंग्रेडिएंट्स मेंशन किए हुए हैं, अब इनको चेक कर सकते हैं। आइए अब इसको ओपन करते हैं।
तो ये मैंने ओपन कर ली है और अगर इसकी पैकेजिंग की बात की जाए तो ये पैकेजिंग भी बहुत ही डिसेंट है। देखेंगे देखने में ब्लैक एंड स्काई ब्लू का कॉम्बिनेशन और बहुत ही डिसेंट है। उन्होंने एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं लिखा हुआ, जस्ट Maybelline और fitme लिखा हुआ है। देखने में बहुत ही डिसेंट है और लाइट वेटेड है। और इसकी बैक साइड पे भी देखें तो आपको वही चीज़ें मेंशन की हुई हैं, एक्सपायरी डेट है, कलर है और उसकी कुछ इसका कुछ इंट्रोडक्शन दिया हुआ है उन्होंने। आइए ओपन करके इसका टेक्सचर चेक करते हैं। इसको ओपन करते ही एक हल्की सी खुशबू आती है, बहुत ही लाइट स्मेल है लेकिन बहुत ही मज़े की है। आप देख सकते हैं इसमें उन्होंने compactpowder में एक मिरर दिया हुआ है जो कि बहुत अच्छी बात है। मिरर होना बहुत ही ज़रूरी होता है compactpowder में, क्योंकि आपको कभी भी टचअप करना पड़ता है makeup पार्टी वेयर्स के दौरान या थ्रू आउट द डे कभी भी आपको टचअप करना पड़ता है, तो आपके लिए मिरर का होना बहुत ज़रूरी है। बट आपको एक सेपरेट मिरर कैरी करना पड़ता है जो कि बहुत मुश्किल होता है। तो अगर इसके अंदर ही मिरर हो तो बहुत ही अच्छी बात है। और ये अब पफ़ की बात की जाए तो पफ़ इनका जो है बहुत ही सॉफ्ट है। इसको मैं पहले यूज़ कर चुकी हूँ compactpowder का, तभी आपके साथ इसका review शेयर कर रही हूँ और आपको इस पर कलर नज़र आ रहा होगा powder का। अच्छा, स्पंज देखा जाए तो बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही अच्छा है। इसके साथ उन्होंने ये कवरेज दी हुई है कि आप इसके ऊपर जब स्पंज रखते हैं तो ख़राब नहीं हो, जो कि हर एक compactpowder में दी जाती है। और ये देख सकते हैं इसका शेड है आइवरी शेड, इसका स्वैच है। बहुत अच्छी फिनिशिंग देते हैं और बहुत ईजीली स्किन में एब्जॉर्ब हो जाता है। इनके क्लेम की बात कीजिए तो इन्होंने oilcontrol दिया हुआ है, twenty four twelve hour oil control बताया हुआ है। तो ट्वेल्व oilcontrol तो नहीं, लेकिन आपको इसमें यह है कि एक आध बार टचअप करना पड़ेगा। स्किन में बहुत अच्छा पेनिट्रेट होता है और स्किन को बहुत अच्छी लुक देता है, एक फ़ाइन और स्मूथ लुक देता है। क्वालिटी वाइज ये बहुत अच्छा है, स्किन में इजीली पेनिट्रेट हो जाता है और ये जो ऊपर ऊपर स्किन के लगा हुआ नज़र आता है ये ऐसा कुछ भी नहीं है और बिल्कुल नेचुरल लुक देता है। स्किन पे अप्लाई किया हुआ बिल्कुल भी हैवी फील नहीं होता, पोर्स को मिनिमाइज़ करता है। गर्मियों में आप बेस के अलावा इसको खाली भी यूज़ कर सकते हैं। मैं अक्सर जो है compactpowder बेस अप्लाई किए बगैर या फाउंडेशन वगैरह अप्लाई किए बगैर ही खाली compactpowder भी यूज़ कर लेती हूँ, क्योंकि गर्मियों में जैसे कि आपको पता है कि बहुत ज़्यादा स्वेटिंग भी होती है और गर्मियों में जो है makeup को लॉन्ग टाइम के लिए वेयर करना बहुत मुश्किल होता है, थोड़ी हैवीनेस फील होती है।
स्पेशली ऐसे मौसम में जब पसीना बहुत ज़्यादा आ रहा हो, बरसात वगैरह के मौसम में जब पसीना वगैरह बहुत ज़्यादा आ रहा हो, तो इसमें खाली अगर compactpowder का भी यूज़ कर लिया जाए तो बहुत इनफ होता है। मैं अक्सर compactpowder ही खाली यूज़ करती हूँ फाउंडेशन वगैरह के को अप्लाई किए बगैर। इससे भी बहुत अच्छी और नेचुरल लुक आ जाती है, आपका फेस फ्रेश फील होता है। यानी कि अगर आप गर्मियों में makeup करना पसंद नहीं करते और आप इतना ज़्यादा हैवी makeup या प्रॉपर बेस नहीं बनाना चाहते, तो खाली अगर आप compactpowder भी यूज़ कर लें तो आपकी फ्रेश लुक नज़र आएगी। मैंने तो इसको यूज़ किया और मेरा review इसके बारे में बहुत ही अच्छा है। आप भी इसको ज़रूर बाय करें और यूज़ करें। ये तो थी मेरी आज की वीडियो। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।